मैं राजीव आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल GK mahakumbh में। दोस्तों, इस सीरीज में केंद्रीय विद्यालय की सीरीज में हमारे जो है 600 तक प्रश्न जो है कंप्लीट हो चुके हैं। अगर आपने उनको नहीं देखा है तो उनको जाके देख लीजिए। और जो है केंद्रीय विद्यालय के प्रोविजनल ईयर क्वेश्चन पेपर जो चैनल के प्लेलिस्ट में उपलब्ध है, आप उनसे भी तैयारी जाके कर सकते हैं। तो वन लाइनर क्वेश्चन आंसर की सीरीज हम लोग कंटिन्यू कर रहे हैं, तो जब तक एग्जाम नहीं होगा केंद्रीय विद्यालय का तब तक हम लोग कंटिन्यू देखेंगे। तो चलिए देख लेते हैं नॉन स्टॉप हंड्रेड क्वेश्चन जो आपके एग्जाम के दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो देखते हैं। तो हमारे 600 तक कंप्लीट हो चुके थे, 601 से हम लोग देखेंगे। तो आज का पहला प्रश्न है, सर्वप्रथम पुस्तकालय शिक्षा के लिए संस्थान स्थापित करने का श्रेय किसको है? तो मेलवी डीवी को है। अगला प्रश्न है 602, पुस्तकालय शिक्षा के लिए मेलवी डीवी द्वारा स्थापित संस्थान कौन सा है? तो स्कूल ऑफ लाइब्रेरी इकोनॉमी है, जो कि अठारह सौ सत्तासी में स्थापित किया गया था। अगला प्रश्न, माफ़ कीजिए ये तो कुछ टाइपिंग मिस्टेक है, सात आ गया है। भारत में पुस्तकालय शिक्षा प्रारंभ करने का श्रेय किसको है? तो डब्ल्यू ए बॉर्डन को है। 608, भारत में पुस्तकालय शिक्षा प्रारंभ करने के लिए जो है किसको भारत बुलाया गया था? तो डब्ल्यू ए बॉर्डन को भारत बुलाया गया था। 609, भारत में पुस्तकालय आंदोलन का जनक किसे माना जाता है? तो सियाजी राय गायकवाड़ तृतीय को माना जाता है। 610, रामपुर राजा लाइब्रेरी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो सत्रह सौ चौहत्तर में। 611, रामपुर रजा लाइब्रेरी को राष्ट्रीय महत्व का संस्थान किस वर्ष घोषित किया गया? उन्नीस सौ पचहत्तर में। 612, रामपुर रजा लाइब्रेरी वर्तमान में किस विभाग के अंतर्गत एक स्वायत्त संस्था के रूप में कार्यरत है? तो ministry of culture government of India के द्वारा कार्यरत है। अगला प्रश्न 613, सरस्वती महल लाइब्रेरी को किस वर्ष सार्वजनिक पुस्तकालय बनाया गया? 1918 में। 614, सन 1915 में किसके द्वारा पंजाब विश्वविद्यालय में पुस्तकालय विज्ञान शिक्षा में डिप्लोमा कोर्स शुरू किया गया? तो आक्स डॉन डिकिंसन के द्वारा शुरू किया गया था। अगला प्रश्न 615, भारत में पुस्तकालय विज्ञान के जनक किसे माना जाता है? तो एस आर रंगनाथन को। 616, लिब्रा छदम नाम से कौन जाना जाता है? तो एस आर रंगनाथन। 617, भारत में बी लिब कोर्स प्रारंभ किस विश्वविद्यालय द्वारा किया गया और कब किया गया? तो ये अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय द्वारा उन्नीस सौ सैंतालीस में किया गया था। अगला प्रश्न 617, आइसलेक की स्थापना कब हुई थी? तो 3 सितंबर 1955 को। 618, आइसलेक की स्थापना कहाँ हुई थी? तो कलकत्ता में हुई थी। 619, आइसलेक का पहला महासचिव कौन था? तो जी साहब। 620, आइसलेक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? कलकत्ता में स्थित है। 622, आइसलेक बुलेटिन का प्रकाशन कौन करता है? तो आइसलेक ही करता है। 621, ओहो कुछ टाइपिंग मिस्टेक है दोस्तों।
आइसलिक बुलेटिन पहली बार कब प्रकाशित हुई थी? तो उन्नीस सौ छप्पन में। अगला प्रश्न, आइसलिक बुलेटिन की आवृत्ति क्या है? त्रैमासिक है। छः सौ तेईस, इंसडॉक की स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ बावन में। छः सौ चौबीस, इंसडॉक की स्थापना किसके सहयोग से हुई थी? यूनेस्को के सहयोग से। छः सौ पच्चीस, इंसडॉक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? नई दिल्ली में है। छः सौ छब्बीस, इंसडॉक के कितने क्षेत्रीय कार्यालय हैं? तीन हैं। छः सौ सत्ताईस, इंसडॉक के क्षेत्रीय कार्यालय कौन कौन से हैं? तो बेंगलोर, कोलकाता और मद्रास। अगला प्रश्न है, सी एस I R की राष्ट्रीय प्रयोगशाला किसे कहा जाता है? तो इंसडॉक को कहा जाता है। छः सौ उनतीस, भारत में कौन सी संस्था राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय दोनों स्तरों पर पर प्रलेखन सेवा प्रदान करती है? तो इंसडॉक करती है। छः सौ तीस, I N B का प्रकाशन कब से हो रहा है? उन्नीस सौ सत्तावन से। अगला प्रश्न, ई एल डी का पूरा नाम क्या है? Electronic library division. छः सौ बत्तीस, भारत में नेशनल अनुवाद सेवा कौन प्रदान करता है? इंसडॉक करता है। छः सौ तैंतीस, भारत में इंसडॉक ने किसकी सहायता से कनाडियन एस डी I निवेश द्वारा चयनात्मक सूचना प्रसार सेवा प्रारंभ किया? तो आई I T Madras की सहायता से। छः सौ चौंतीस, भारत में एस डी I की शुरुआत किसने की थी? इंसडॉक ने की थी। अगला प्रश्न छः सौ पैंतीस, निस्केयर का पूरा नाम क्या है? तो National Institute of Science Communication and Information Resource. अगला प्रश्न है छः सौ छत्तीस, निस्केयर की स्थापना कब हुई थी? तो तीस सितंबर दो हज़ार दो को। अगला प्रश्न है, निस्केयर की स्थापना किन दो संस्थानों को मिलाकर की गई थी? तो निस्कॉम और प्लस इंसडॉक को मिला के किया गया था। छः सौ अड़तीस, इंसकॉम का पूरा नाम क्या है? तो नेशनल, ये थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक है, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे, National Institute of Science and Communication. अगला प्रश्न है, सी एस I R का पूरा नाम क्या है? तो Council of Scientific and Indian Research, ये रिसर्च है, ध्यान दीजिएगा। छः सौ चालीस, सी एस I R की स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ सत्तावन। छः सौ इकतालीस, टी के डी एल का पूरा नाम Traditional Knowledge of Digital Library है। छः सौ बयालीस, टी के डी एल की स्थापना किसने की थी? तो सी एस I R व आयुष मंत्रालय के द्वारा किया गया था। अगला प्रश्न छः सौ तिरालीस, एन एस डी एल का पूरा नाम क्या है? तो नेशनल साइंस डिजिटल लाइब्रेरी। अगला प्रश्न छः सौ चौवालीस, सी एस I R की कौन सी पंचवर्षीय योजना नेटवर्क परियोजना के रूप में शुरू हुई थी? तो दसवीं पंचवर्षीय योजना। अगला प्रश्न छः सौ पैंतालीस, नुक्सिस का पूरा नाम क्या है? तो National Union Catalogue of Scientific Serials in India. अगला प्रश्न है, नुक्सिस कब से प्रकाशित हो रहा है? तो 1960 से। छः सौ सैंतालीस नुक्सिस कहाँ से प्रकाशित हो रहा है? तो दिल्ली से। अगला प्रश्न है, भारत में विज्ञान व प्रौद्योगिकी की जानकारी का प्रमुख स्रोत क्या है? तो नुक्सिस है। अगला प्रश्न, नुक्सिस किसके द्वारा प्रकाशित किया जाता है? तो इंसडॉक के द्वारा। अगला प्रश्न है, एन ओ पी आर का पूरा पूरा नाम क्या है? तो निस्कियर ऑनलाइन पीरियोडिकल रिपोजिटरी, ध्यान रखिएगा। छः सौ इक्यावन इंपीरियल लाइब्रेरी की स्थापना कब हुई थी? तो अठारह सौ इक्यानवे में। छः सौ बानवे बावन माफ़ कीजिए, इंपीरियल लाइब्रेरी की स्थापना किसने की थी? तो लॉर्ड कर्जन ने। छः सौ तिरपन इंपीरियल लाइब्रेरी की स्थापना किन पुस्तकालयों को मिला के की गई थी? तो सचिवालय पुस्तकालयों को मिला के की गई थी। छः सौ चौवन इंपीरियल लाइब्रेरी को जनता के लिए कब खोला गया था? तो तीस जनवरी उन्नीस सौ तीन को। छः सौ पचपन इंपीरियल लाइब्रेरी का पहला लाइब्रेरियन कौन था? तो जॉन मैकफार्लेन था। अगला प्रश्न, इंपीरियल लाइब्रेरी का प्रथम महा भारतीय लाइब्रेरियन कौन था तथा कब बना? तो डॉक्टर हरिनाथ डे उन्नीस सौ सात में। छः सौ सत्तावन भारत के राष्ट्रीय पुस्तकालय का प्रथम पुस्तकालय अध्यक्ष कौन बना? तो बी एस केशवन। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय ग्रंथ सूची का पिता किसे कहा जाता है? तो बी एस केशवन को। छः सौ उनसठ भारत के राष्ट्रीय पुस्तकालय का संचालन किसके अधीन आता है? तो संस्कृत मंत्रालय भारत सरकार के द्वारा। अगला प्रश्न है, छः सौ साठ स्वतंत्रता के बाद बाद भारत सरकार ने इंपीरियल लाइब्रेरी को नेशनल लाइब्रेरी ऑफ इंडिया का नाम कब तथा किस एक्ट के तहत रखा था? तो उन्नीस सौ अड़तालीस में जो है चेंज ऑफ नेम एक्ट उन्नीस सौ अड़तालीस के तहत। अगला प्रश्न है, एन ओ पी आर के द्वारा कौन सी लोकप्रिय विज्ञान पत्रिका की मेजबानी की जाती है? तो साइंस रिपोर्ट, विज्ञान प्रकृति, साइंस की दुनिया, नेचुरल प्रोडक्ट एंड रिपोजिटरी। छः सौ बासठ इंडियन साइंस एब्स्ट्रैक्ट का प्रकाशन कौन करता है? निस्कियर करता है। अगला प्रश्न, इंडियन साइंस एब्स्ट्रैक्ट का प्रकाशन निस्कियर कब से कर रहा है? उन्नीस सौ पैंसठ से। छः सौ चौंसठ इंडियन साइंस एब्स्ट्रैक्ट की आवृत्ति क्या है? तो पाक्षिक है, यानी कि एक महीने में दो बार होती है। छः सौ पैंसठ इंडियन साइंस एब्स्ट्रैक्ट की प्रविष्टियाँ कौन सी पद्धति के अनुसार व्यवस्थित हैं? तो यूडीसी के द्वारा। अगला प्रश्न छः सौ छाछठ Annals of Library and Information का प्रकाशन कौन करता है? तो निस्केयर करता है। छः सौ सड़सठ Annals of Library and Information का प्रकाशन निस्केयर कब से कर रहा है तथा इसकी आवृत्ति क्या है? तो उन्नीस सौ चौवन से त्रैमासिक है। अगला प्रश्न है छः सौ अड़सठ सार्क देशों का निस्केयर में डॉक्यूमेंटेशन सेंटर किस वर्ष स्थापित किया गया था? उन्नीस सौ पचासी में।
अगला प्रश्न, भारत में पब्लिक लाइब्रेरी की स्थापना कब हुई थी? तो 1836 में। अगला प्रश्न 670, सीपीएल का पूरा नाम क्या है? तो कलकत्ता पब्लिक लाइब्रेरी। 671, भारत का राष्ट्रीय पुस्तकालय बेल्वेडियर भवन में लाने के बाद संपूर्ण राष्ट्र के लिए कब खोल दिया गया था? तो 1 फरवरी उन्नीस सौ तिरपन को। अगला प्रश्न, भारत का राष्ट्रीय पुस्तकालय वर्ष में कितने दिन खुला रहता है? तो तीन सौ बासठ दिन। तीन दिन कौन कौन से बंद रहते हैं? 15 अगस्त, 26 जनवरी और 2 अक्टूबर, ये भी ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न, राष्ट्रीय पुस्तकालय का प्रधान कौन होता है? तो निर्देशक व डायरेक्टर जनरल। अगला प्रश्न 674, भारत की national library for blind and handicap कहाँ स्थित है? तो देहरादून में है। 675, भारत की national library for blind and physical handicap की स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ उन्यासी में। अगला प्रश्न है, भारत की नेशनल साइंस लाइब्रेरी कहाँ स्थित है? तो निस्केयर नई दिल्ली में। 677, भारत की नेशनल साइंस लाइब्रेरी की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ चौंसठ में। अगला प्रश्न 678, कलकत्ता पब्लिक लाइब्रेरी का पहला अधिकारी कौन था? तो द्वारकानाथ टैगोर। अगला प्रश्न, भारत का राष्ट्रीय पुस्तकालय कहाँ स्थित है? कलकत्ता में। अगला प्रश्न है, कलकत्ता पब्लिक लाइब्रेरी को इंपीरियल लाइब्रेरी में कब मिला दिया गया? 1902 में। अगला प्रश्न है, कलकत्ता पब्लिक लाइब्रेरी का पहला लाइब्रेरियन कौन था? तो प्यारेचंद मिश्रा। अगला प्रश्न है छः सौ बयासी, इंपीरियल लाइब्रेरी के उद्देश्य को कहाँ पर परिभाषित किया गया? तो 1948 में। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय पुस्तकालय को आज़ादी के बाद राष्ट्रीय पुस्तकालय कब घोषित कर दिया गया? तो भारत के राजपत्र में। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय पुस्तकालय की स्थापना का प्रावधान भारत के संविधान के अनुच्छेद व किस अनुच्छेद व धारा में है? तो बासठ के सातवें परिशिष्ट में है। अगला प्रश्न है छः सौ पचासी, भारतीय राष्ट्रीय पुस्तकालय को कब मेटकाफ नामक भवन में स्थापित किया गया? तो अठारह सौ चौवालीस में। छः सौ छियासी, भारत के राष्ट्रीय पुस्तकालय की स्थापना सर्वप्रथम कब व कहाँ हुई थी? तो अठारह सौ छत्तीस में एम पी स्टांगर के निवास पे। अगला प्रश्न है, भारत के राष्ट्रीय पुस्तकालय को फोर्ट विलियम कॉलेज में कब स्थापित किया गया? तो अठारह सौ इकतालीस में। अगला प्रश्न है, भारत के राष्ट्रीय पुस्तकालय को बेल्वेडियर भवन में कब स्थानांतरित किया गया? तो उन्नीस सौ इक्यावन में। छः सौ उन्यासी नवासी, भारत का राष्ट्रीय पुस्तकालय वर्तमान में किस भवन में संचालित है? तो भाषा भवन में। छः सौ नब्बे, दो हज़ार उन्नीस में आइस लीक बुलेटिन का कौन सा वॉल्यूम प्रकाशित हुआ? तो चौंसठवां। छः सौ इक्यानवे, आइसलिक न्यूज़ लेटर का प्रकाशन कौन करता है? तो आइसलिक करता है। छः सौ बानवे, आइसलिक न्यूज़ पेपर कब से प्रकाशित हो रहा है? उन्नीस सौ छाछठ से। तिरानवे, आइसलिक न्यूज़ लेटर की आवृत्ति क्या है? मासिक।
चौरानवे की जगह चौंसठ हो गया है। इंडियन library science abstract की आवृत्ति क्या है? तो ये वार्षिक है, छः सौ पंचानवे। इंडियन library science abstract का प्रकाशन कौन करता है? आइसलिक करता है। छः सौ छियानवे। इंडियन library science abstract का प्रकाशन आइसलिक कब से कर रहा है? उन्नीस सौ सड़सठ से। अगला प्रश्न है, आर आई पी का पूरा नाम क्या है? Research in progress. छः सौ अंठानवे। आर आई पी का प्रकाशन कौन करता है? आइसलिक करता है। छः सौ निन्यानवे। आर आई पी का प्रकाशन आइसलिक कब से कर रहा है? दो हज़ार बारह से। सात सौ। डी आर टी सी का पूरा नाम क्या है? Documentation research centre and training centre. तो दोस्तों, ये हमारे प्रश्न जो है कंप्लीट हुए। अगर आपको पसंद है तो दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिएगा जितने भी हैं, और जो है सबको जोड़िए इसमें, ताकि अधिक से अधिक लोग जो है इसका लाभ ले पाएँ और ये कंटिन्यू सीरीज चलेगी। मिलते हैं अगले वीडियो में, ख्याल रखिए, धन्यवाद।